दानियल भविश वक्ता की पुस्तक अध्याय चार नभुखदनेसर राजा की ओर से देश तेश और जाती जाती के लोग और भिन्न भिन्न भाषा बोलने वाले जितने सारी पूत्वी पर रहते हैं, उन सबों को यह वचन मिरा, कि तुम्हारा कुशल शेम बढ़े तुमको अच्छा लगा कि परमप्रधान परमिश्वर ने मुझे जो जो चिन्ध और चमतकार दिये हैं, उनको प्रगट करो उसके दिखाय हुए चिन्ध क्या ही बड़े और उसके चमतकारों में क्या ही बड़ी शक्ती प्रगट होती है उसका राज्य तो सदाका और उसकी प्रभुता पीड़ी से पीड़ी तक बनी रहती है मैं नभुखद्नेसर अपने भवन में जिसमें रहता था चैन्स और प्रफुलित रहता था मैंने ऐसा स्वपन देखा, जिसके कारण मैं डर गया, और पलंग पर पड़े पड़े जो विचार मेरे मन में आये और जो बाते मैंने देखे उनके कारण मैं घबरा गया था। तब मैंने आग्या दी कि बावुल के सब पंडित मेरे स्वपन का फल मुझे बताने के लिए मेरे सामने हाजिर की जाए। तब जोतिशी, तंत्री, कज्दी और होनहर बताने वाले भीतर आए। और मैंने उनको अ दानियल मेरे सन्मुखाया, जिसका नाम मेरे देवता के नाम के कारण बेरत शत्सर रखा गया था, और जिसमें पवितर परमेश्वर की आत्मा रहती है। और मैंने उसको अपना स्वपना यह कहे कर बताया कि हे बेल शत्सर, तू तो सब जोतिश्यों का प्रधान है। मैं जानता हूं कि तुझ में पवितर परमेश्वर की आत्मा रहती है, और तू किसी भेत के कारण नहीं घबराता। इसलिए जो सपन मैं देखा है, उसे फल समय तुझे बता कर मुझे समझा दे। पलंग पर जो दर्शन मैंने पाया, वह यह है, आथात मैंने क्या देखा। कि सारी पूत्वी के बीचों बीच एक वुरुक्ष लगा है, जिसकी उचाई बहुत बड़ी है, वहाँ वुरुक्ष बढ़बर कर दुड़ हो गया, उसकी उचाई स्वर्ग तक पहुची, और वहाँ सारी पूत्वी की छोर तक देख पड़ता है, उसके पत्ते सुन्दर है और उसके फ़ाल बहुत है, यहां तक कि उसमें सभों के लिए भोजन है, उसके नीचे मैदान के सब पुष्यों को छाया मिलती है, और उसकी डालिया में सब आकाश की चुडिया बसेरा करती है, और सब पानी उसके आहार पाते है, मैंने पलंग पर दर्शन पाते समय क्या देखा कि एक पवित्र पहरुआ स्वर्ग से उतराया, उसने उची शब्द से तुकार कर यह कहा कि रुक्ष को काट डालो, उसकी डालियों को छाट दो, उसके पत्ते जाड़ दो, और उसके पफल छितरा डालो, पशु उसके नीचे से हट जाए, और चिडिया उसकी डालि उपर से उड़ जाए, तो भी उसके डुंड को जड़ समय भूड़ी भूमी में छोड़ो, और उसको लोहे और पीतल के बंधन से बांध कर मैदान की हरी घास के बीच रहने दो, वहां आकाश की ओस से भीगा करे, और भूमी की घास खाने में मैदान के पशु के संग भाग यह नियम पहरों के निरने से, और यह बात पवित्र लोगों के वचन से निकली, और उसकी यह मनसा है कि जो जीवित है, सो जान ले कि परमप्रधान परमिश्वर मनुशों के राज्य में प्रभूता करता है, और उसको जिसे चाहे उसे देता है, और तब उस पर नीच से न चाती को भी नियुक्त कर देता है, मुझ नभुखद्नेसर राजा ने यही स्वपन देखा, सो हे बेलससर, तू इसका फ़ाल बता, क्योंकि मेरे राज्य में कोई और पंडित तो इसका फ़ाल मुझे समझा नहीं सकता, परंतु तुझ में तो पवित्र परमेश्वर की आत्म रहती है, इस कारण तू उसे समझा सकता है, तब दानियर जिसका नाम बेलससर भी था, घड़ी भर घबराता रहा, और सोचते सोचते व्याकुल हो गया, तब राजा कहने लगा, हे बेलससर, इस स्वपन से वा इसके फ़ल से तू व्याकुल मत हो, बेलससर ने कहा, हे मेरे रभो, यह स्वपन तेरे वाईरियों पर, और इसका अर्थ तेरे द्रोहियों पर फले, जिस रुक्षकों तुने देखा, जो बड़ा और द्रूड हो गया, और जिसकी उचाए स्वर्गत तक पहुची, और जो पुत्विभर फैल गया, जिसके पत्ते सुन्दर और फाल ब राजा, उसका अर्थ तु ही है, तु तो बड़ा और सामर्थी हो गया, तेरी महमा बड़ी और स्वर्गत तक पहुच गई, और तेरी प्रभुता पृत्वी की छोर तक फैल गई है, और हे राजा, तुने जो एक पवित्र पहिरों को स्वर्गत से उतरते और यह कहते कि रुख्ष को काड़ डालो और उसका नाश करो, तो भी उसके ठूंड को जड़ समेत भूमे में छोड़ो, और उसको लोहे और पीतल के बंधन से बांध कर मैदान की हरी घास के बीच में रहने दो, वह आकश की ओस से भीगा करे, और उसको मैदान के पशों के संग ही इसका फल जो परमप्रधान ने ठाना है, कि राजा पर घटे वह यहां है, कि तू मनुशों के बीच से निकाला जाएगा, और मैदान के पशों के संग रहेगा, और बैलो की नाई घास चरेगा, और आकश की ओस से भीगा करेगा, और साथ यूग तुछ पर बीतेंगे, और उस रुक्ष के ठूंड को जड़ समेत छोड़ने की आग्या, जो हुई है, इसका फॉल यहां है, कि तेरा राज्य तेरे लिए बना रहेगा, और जब तू जान लेगा कि जगत का प्रभू स्वरगही में है, तब तू फिर से राज्य करने पाएगा, इस कारण है राज मेरी यह सम्मति स्विकार कर, कि यदि तू पाप छोड़कर धर्म करने लगे, और अधर्म छोड़कर दिन हिनों पर दया करने लगे, तो संभव है कि ऐसा करने से तेरा चैन बना रहे यह सब कुछ नभुखदनेचर राजा पर घट गया, बारह मैने के बीतने पर जब वह बाबू के राजभून की छट पर टहल रहा था, तब वह कहने लगा, क्या यह बड़ा बाबू नहीं है, जिसे महिने अपने बल और सामर्थ से राजनिवास होने को और अपने जाके महोसे निकलने भी नपाया था, कि आकाशवानी हुई, कि हे राजा नभुखदनेजर तेरे विशे में यहा अग्या निकलती है, कि राज तेरे हाथ से निकला गया है, और तु मनुष्यों के बीच से निकाला जाएगा, और मैदान के पशू के संग रहेगा, और बैल पधान मनुष्यों के राज्य में प्रभूता करता है, और उसको वहाँ जिससे चाहे उसे देता है, उसी घड़ी यह वच्चन नभुखदनेसर के विशे में पूरा हुआ, अर्थात, वहाँ मनुष्यों में से निकाला गया, और बैलों की नाई घास चारने लगा, और उस की देह आकाश की ओस से भिखती थी, यहा तक कि उसके बाल उकापक्षियों के परों के और उसके नाखुन चिड़ियों के चंगुलों के समान बढ़ गए, उन दिनों के बीतने पर मुझ नभुखदनेसर ने अपनी आखे स्वर्गे की ओर उठाई, और मेरी बुद्धी फ यह कैकर करने लगा, कि उसकी प्रभुता सदागी है, और उसका राज पिढ़ी से पिढ़ी तक बना रहता है, और पुथ्वी के सब रहने वाले उसके सामने तुछे गिने जाएगे, और वहाँ स्वर्गे की सेना और पुथ्वी के रहने वालों के बीच अपनी ही इच्छ के अनुसार काम करता है, और कोई उसको रोब कर उससे नहीं कह सकता कि तुने यह क्या किया है, उसी समय मेरी बुध्धी फिर जो कित्यो हो गई, और मेरे राज्य की महमा के लिए मेरा प्रताप और मुकुट मुझ़ पर फिर आ गया, और मेरे मंत्री और प्रधान लोग मु अब मैं नमुखदनिजर स्वर्ग के राजा को सरहाता हूं और उसकी स्तूती और महिमा करता हूं क्योंकि उसके सब काम सच्छे और उसके सब व्यवार न्यायके हैं और जो लोग घमन से चलते हैं उनको वह नीचा कर सकता है.